ओम स्यंती, बाबा ने हमें संपूर्ण बनने का स्प्रेष्ट लक्स प्रदान किया है, परफेक्शन बहुत बड़ी चीज है, पहले तो हम सुनते थे परफेक्टो के वल एक भगवान ही है, और कोई परफेक्ट हो नहीं सकता, लेकिन अब बाबा ने हमें बहुत सुन्दर नकेवल लक्स दिया, लेकिन गाइडलाइन भी दी, कि तुम किस तरहे परफेक्शन को प्राप्ट करो, हर चीज में परफेक्ट, चारो सब्जेक्ट में यदि हम परफेक्ट होंगे, तो परफेक्शन सह जाएगी, हमें परफेक्ट होना है सारू गुणों में, सारू शक्तियों में, और संपोर्ण पवितर्ता में, तीन चीजों पर विशेश ध्यान देंगे, बाकी सब चीजे पीछे पीछे स्वतही आ जाएगे, जब हम ग्यान में परफेक्ट होते हैं, तो हमारे विचार महान होते हैं, हमें रोज रोज गाइडलाइन मिलती है, सेवाओं के फिल में रहने से, हम गुनों में स्वयम को परफेक्ट कर सकते हैं, हमें पता चलता है, हमारे अंदर कौन सी कमी है, और सेवा की गुनों की परफेक्टन तभी आएगी, जब हम अपनी कमियों के बारे में जागरूक रहेंगे, और उन्हें निकालने में तत पर होंगे, तयार होंगे, इच्छुक होंगे, तो एक संफोनता की राही को, अपनी कमियों को फटा फट निकालते चलना चाहिए, ये नहीं कोई कमी सालो साल चलती आ रही हो, उस कमी के अधीन होकर, हम अपना जीवन जी रहे हों, तब तो सर्व गुनों में परफेक्टन आएगी नहीं, हम ध्यान दें, योगबल से शक्तियों में हम परफेक्ट बनते हैं, योगबल सबसे बड़ा बल है, इससे सारी शक्तियां आत्मा में समाने लगती हैं, और साथ साथ हम समकल्प ही किया करें, के मुझ में ये सारी शक्तियां हैं, तो सारी शक्तियां practical में काम करती रहेंगी, आठो शक्तियां एक साथ, जब चाहें, कारिये में लगी रहें, ये होगी शक्तियों की संपूर्णता, पवितरता की संपूर्णता जो धार्नाओं का सब्जेक्ट है, उस पर भी हमें बहुत ध्यान देना है, संकल्प में भी कहीं कोई आकरशन न रहे, आकरशन बहुत हैं इस संसार में, आकरशनों की कोई कमी नहीं, और जो ज्जान योग के पत्परागे बढ़ते हैं, जिन उन्होंने पवितरता का मारग अपना लिया है, उनके सामने भी माया अनेक आकरशन पैद करती रहती है कभी धन का कर्षन है कभी किसी के देहे का कर्षन है कभी किसी स्रेश्ट वस्तु का कर्षन है और कभी मानशान का कर्षन है चेक कर लें कोई आकर्षन हमें अपनी ओर आकर्षित तो नहीं कर रहा है विशेश रूप से देहे का कर्षन किसी विकार का आकर्षन इससे यदि हम्मुक्त होते जाएंगे तो बाकि सभी आकर्षन सहेज ही सभाथ होते जाएंगे इसके लिए हमें बहुत ध्यान देना है त्याग और वेराध्य वरत्ती सदा ही अपना कर रखनी है ये आकर्षन देभान की निशानी है ये आकर्षन एपवित्रता की निशानी है और ये आकर्षन हमें कभी भी हमारे लक्स की ओर जाने नहीं देंगे जैसे धर्ती के आकर्षन से हर वस्तु खिंच कर नीचे आती रहती है वैसे ही ये संसार के आकर्षन हमें बार बार नीचे खिंच कर जमीन पर लाते रहेंगे और हमें उड़ने नहीं देंगे इसलिए ये सब विनासी है या कर्षन हम माया जीत बनने वालों के लिए बहुत बड़े शत्रू हैं इनके बारे में हमें awareness होनी चाहिए जाग रूपता होनी चाहिए सुक्स्म रूप से भी किसी चीज का कर्षन हमें न हो आज सारा दिन हम अपने संपून स्वरूप को अपने सामने देखें एक vision बनाएं मेरा संपून स्वरूप ऐसा होगा मेरी संपून पवितर्ता ऐसी होगी और फिर अभ्यास करें कि मुझे संपूर्ण बनाने के लिए बाबा निरंतर अपनी किर्णे मुझे पर डाल रहा है तो बाबा की किर्णों के फांटेन के नीचे हैं हम ओम स्यंति